Hey everyone, welcome to Simba scholars. Ji students, आज हम respiratory tract disorders के बारे में सीखेंगे। Respiratory tract disorders जो हैं ये अगरचे काफ़ी ज़्यादा हैं, तो रोज़ाना डेली इंटरवल्स पे हम चंद एक सेकंड्स में इन सब डिसऑर्डर्स को क्लियर करते जाएंगे। So let's start. General symptoms देखेंगे। General symptoms of respiratory disease. Students, ये जो सारी टर्म्स हैं इन इनको आप रिलेट करके पढ़ें तो आपके लिए ज़्यादा आसानी होगी। जैसे है hypoxia, hypoxemia, hypercapnia, hypocapnia, dyspnea, tachypnoea, cyanosis, haemoptysis. तो जैसे आप इन चीज़ों को रिलेट करके पढ़ेंगे तो आपके लिए ज़्यादा आसानी होगी। सो let's start. Hypoxia सबसे पहले, हाइपो मीन्स हाइपो और हाइपर, ये सबसे ये मेजर दो इंटरवल्स हैं जिनके बारे में हमें सिखाया गया है। हाइपो मीन्स डिक्रीज और हाइपर मीन्स इंक्रीज। सबसे पहले आपने अपना ये डाउट क्लियर करना है। हाइपो मीन्स डिक्रीज्ड और हाइपर मीन्स इंक्रीज्ड। जहाँ पे भी किसी भी वर्ड के साथ हाइपो का लफ्ज़ आएगा आपने समझ आना है ये कोई चीज़ डिक्रीज़ हो रही है यानी कम हो रही है, और जैसे ही हाइपर का लफ्ज़ आएगा स्टार्ट में तो आपने समझ आना है ये इंक्रीज हो रहा है यानी कोई चीज़ बढ़ रही है। ठीक है, सबसे पहले है hypoxia, decreased levels of oxygen in the tissues, oxygen की मिकदार का कम हो जाना टिश्यूज़ में। हाइपोक्सिया, हाइपो यानी कम हो जाना, ऑक्सिया मीन ऑक्सीजन। ठीक है, इन दो अल्फाज से मिलकर क्या बना, हाइपोक्सिया यानी decrease levels of oxygen in the tissues, oxygen की मिकदार का टिश्यू में कम हो जाना। हाइपोक्सीमिया नेक्स्ट है हाइपोक्सीमिया, फिर वही बात है, हाइपो मीन किसी चीज़ का कम हो जाना और सीमिया यानी यहाँ पर ऑक्सीजन और ईमिया यानी मैंने पहले भी आपको बताया है कि जहाँ पर ईमिया यानी जहाँ पे एम आई ए का लफ्ज़ इस्तेमाल हो जाए आपने आंखें बंद करके इस चीज़ को रिलेट करना है, समझ आना है कि यहाँ पे ब्लड का ब्लड का जिक्र हो रहा है। ठीक है, हाइपोक्सीमिया यानी decreased levels of oxygen in arterial blood, arterial blood के अंदर ऑक्सीजन की मिकदार का कम हो जाना। फिर है hypercapnia, increased levels of carbon dioxide in the blood. Hyper means मैंने आपको पहले भी बताया है, hyper means increased, hypo mean decreased. ठीक है, अब यहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स बहुत जो है ना बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं हाइपर कैपनिया और हाइपोकैपनिया, ठीक है। ये मेजर एमसीक्यूज़ हैं, इनमें से आप लिख लें कि आपके पास एक या दो एमसीक्यूज़ एग्जाम्स में ज़रूर आएगा, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करें तो चीज़ें आपके लिए मुश्किल नहीं होंगी। Hypercapnia, hyper increased levels of carbon dioxide in the blood. Blood में कार्बन डाई कार्बन डाइऑक्साइड का की मिकदार क्या हो जाती है, इंक्रीज्ड हो जाती है यानी बढ़ जाती है। और हाइपोकैपनिया यानी कम हो जाना, in decreased levels of carbon dioxide in the blood. फिर है डाइपीनिया यानी डिफ़िकल्टी ब्रीथिंग। जहाँ पर डाई का लफ्ज़ आ जाए स्टूडेंट्स आपने समझ आना है, it's mean के डिफ़िकल्टी, डिफ़िकल्टी ब्रीथिंग। फिर है टेकीपीनिया यानी रैपिड रेट ऑफ ब्रीथिंग यानी सांस का फूल जाना, सांस का पेशेंट का सांस उखड़ कर लेना यानी सांस की मिकदार जो है उसका ज़्यादा हो जाना। टेकी आप इस चीज़ से याद रख सकते हैं, टेकीकार्डिया और ब्रेडिकार्डिया यानी टेकी मीन हार्ट रेट ज़्यादा हो जाना और ब्रेडिकार्डिया यानी हार्ट रेट का कम हो जाना, ठीक है। तो टेकीपीनिया यानी rapid rate of breathing, breathing का ज़्यादा हो जाना, सांस लेने का अमल ज़्यादा हो जाना। Cyanosis bluish discolouration of skin, skin का ब्लूइश हो जाना। और क्यों होता है? क्योंकि ऑक्सीजन की मिकदार कम हो जाती है। Bluish discolouration of skin and mucous membranes due to poor oxygenation of blood of the blood. जो कि मैंने आपको पहले बताया, एक हमारी स्किन में जब ऑक्सीजन की कमी होगी, ठीक है, जब ब्लड नहीं है तो ब्लड के अंदर क्या होगी, हीम है, और हीम का काम क्या होता है, ऑक्सीजन प्रोवाइड करना to day to the whole body, ठीक है। तो ये क्या होगा, साइनोसिस। ये एक तरह की सारी डेफिनेशंस हैं स्टूडेंट्स जो आपने याद रखनी है। Bluish discolouration of skin and mucous membranes due to poor oxygenation of the blood. तो ये किसकी डेफिनेशन है, साइनोसिस की, ठीक है। आगे है haemoptysis, blood in the sputum यानी खांसी में स्पुटम का आना, स्पुटम में ब्लड का आना, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे स्टूडेंट्स, जैसे मैंने पहले बताया कि ये बहुत सारे डिसऑर्डर्स हैं जो कि हम बारी बारी पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जो है ना वो हम पढ़ेंगे कॉमन कोल्ड, और ये जो बाकी सारे हैं ये हम आगे जाके पढ़ेंगे, तो इसलिए हम अपना टाइम वेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि जैसे जैसे हम आगे जाएंगे ये सारी जो डिजीज़ हैं ये आती जाएंगी, लेकिन एकदम से रैपिडली हम देख लेते हैं। अपर रेस्पिरेटरी डिजीज़ डिजीज़ यानी जो हमारा अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसमें कौन कौन सी डिजीज़ होती हैं, तो उनमें common cold, sinusitis, nasal polyps, snoring and obstructive sleep apnoea, high fever, tonsillitis, pharyngitis, laryngitis and influenza.
ये लो, लोअर रेस्पिरेटरी डिजीज़, इन्हें भी हम बारी बारी पढ़ेंगे, लेकिन फर्दर एक दफ़ा हम इन पे नज़र देख लेते हैं। यह chronic obstructive pulmonary diseases, bronchitis, asthma, emphysema, pneumonia, pleurisy, pulmonary tuberculosis, cancer and cystic fibrosis. सबसे पहले पढ़ेंगे common cold. The most common viral pathogens, वो पैथोजन जो कि बहुत ज़्यादा स्प्रेड होता है यानी फैलता है फॉर द कॉमन कोल्ड, यानी कॉमन कोल्ड सर्दी का लग जाना, are rhinovirus and adenovirus and corona virus. ये तीनों वायरस जो हैं इन्हें आपने अपनी टिप्स पर याद रखना है, ठीक है। ये तीनों वायरस कॉमन कोल्ड का सबब बनते हैं, rhinovirus, adenovirus and corona virus, ठीक है। एक दफ़ा आप मेरे साथ रिपीट करें तो आपको ज़रूर याद हो जाएंगे। रीनो वायरस, रीनो या राइनो कुछ भी पढ़ें, कुछ भी प्रोनाउंसिएशन हो, लेकिन आपने सही लफ्ज़ को याद रखना है, यानी वायरस का नाम याद रखना है। रीनो वायरस, एडिनो वायरस और corona virus. These viruses tend to have seasonal variations in their peak incidence. ये एक सीजनल वायरस है कि हर एक वायरस का एक सीज़न आता है जो कि अपने पीक लेवल पर जाके काम करता है। They gain entry to the body through the nasal mucosa. जो हमारी नेज़ल म्यूकोसा है उसके थ्रू क्या करता है, ये बॉडी में एंट्री करता है। And the surfaces of the eye, और जो हमारी आँख की यानी आइज़ की जो सरफेस है वहाँ से एंट्री करता है। They are rapidly spread from person to person वा रेस्पिरेटरी सिक्रेशंस। ये बहुत ज़्यादा जल्दी से फैलता है कि एक पर्सन से, एक इंसान से दूसरे इंसान में हमारे रेस्पिरेटरी सिक्रेशंस की सिक्रेशन के ज़रिए। जैसा कि हमें बच, हम बच्चों को और समटाइम हम बड़ों को भी बताते हैं कि जब भी हमने खांसी करनी है, जब भी आपने खांसना है तो अपने पास टिश्यू रखें ताकि जो भी सिक्रेशन हो जब आप खांसते हैं तो वो जर्म्स जो हैं, वो जो वायरस है, पैथोजेंस हैं, वो इर्द गिर्द के इन्वायरमेंट में या फिर आपके साथ जो बैठा है उसे अफेक्ट नहीं करें। और अगर आपके पास इन केस टिश्यू नहीं है तो कहाँ करें, आप अपनी एल्बो में करें, अपने हाथ पे भी ना करें, क्योंकि हाथ से क्या होगा कि वो दोबारा आपके नोज़ तक जा सकता है, आपके फेस पे लग सकता है। और यह कि हाथ हम दूसरों तक मिला मिलाते भी रहते हैं। और फिर यह कि हैंड को, हाथों को वक्तन फ़वक्तन धोना भी चाहिए।
Manifestations of the common cold include, manifestations यानी कॉमन कोल्ड के जो साइन और सिम्टम्स हैं इनमें क्या है, राइनाइटिस, ये भी आपने एज ए, अ, स्टेटमेंट यानी डेफिनेशन के याद रखने हैं, इनमें से भी एमसीक्यूज आएंगे। Inflammation of the nasal mucosa, rhinitis क्या होगा, inflammation of the nasal mucosa. Nasal mucosa में इन्फ्लेमेशन का हो जाना यानी सूजन हो जाना क्या हो, क्या कहलाता है, राइनाइटिस। आगे sinusitis, inflammation of the sinus mucosa, जो हमारे साइनसिस हैं उन साइनसिस म्यूकोसा में इन्फ्लेमेशन का हो जाना यानी सूजन का हो जाना, ये साइनोटाइटिस, साइनसाइटिस, साइनस म्यूकोसा में इन्फ्लेमेशन का हो जाना, और rhinitis inflammation of the nasal mucosa, nasal mucosa में इन्फ्लेमेशन का यानी सूजन का हो जाना। फिर है फेरेंजाइटिस, फेरेंजाइटिस में क्या है, inflammation of the pharynx and throat, जो हमारा फेरिंग्स है और हमारा थ्रोट है उसमें इन्फ्लेमेशन हो जाना है। और कॉमन कोल्ड में क्या होगा, हेडेक होगी यानी सर दर्द होगा, nasal discharge on and congestion, nasal discharge यानी, अ, नाक का बहना। इन्फ्लुएंजा वर्स कॉमन कोल्ड, अब इन्फ्लुएंजा और कॉमन कोल्ड में जो हम डिफरेंसेस हैं ना वो हम बारी बारी देखेंगे। इन्फ्लुएंजा यानी flu and the common cold are both, are both respiratory illnesses caused by different viruses. Influenza और कॉमन कोल्ड जो है ना ये दोनों रेस्पिरेटरी इलनेस हैं यानी हमारी सांस की बीमारियां हैं जो कि कास्ट होती हैं बाय डिफरेंट वायरसेस, जो कि डिफरेंट वायरसेस से होती हैं। जो कि पहले हमने क्या सीखा, मैंने आपको सिखाया कि तीन वायरसेस हैं जिनकी वजह से कॉमन कोल्ड, कॉमन कोल्ड होती है। अगर आपने तब मेरे साथ याद कर लिया हो तो अभी इसी वक्त आप उसे दोहरा भी सकते हैं, जिनमें क्या था, रिनो, रिनो वायरस, <coughs> कोरोना वायरस और एक और था, यानी ये ती-, <coughs> तीनों जो थे ये वायरसेस, <coughs> इन वायरसेस की वजह से, ठीक है। Sorry students. While they share some similarities in some symptoms, ये सिम्टम्स में कुछ चीज़, कुछ चीज़ों में जो होंगी वो एक जैसी होंगी। They are key differences between the two, और वो कीज जो हैं यानी उनमें जो डिफरेंसेस हैं वो हम यहाँ पे देखेंगे। कॉजेटिव एजेंट्स, वो एजेंट्स जो कि कॉज होते हैं यानी वजह बनते हैं इन्फ्लुएंजा में, caused by influenza virus, primarily influenza A and B. अब कॉमन कोल्ड में क्या है, caused by viruses, various virus, ये कॉमन कोल्ड जो होता है ये डिफरेंट वायरसेस की वजह से होता है।
Most commonly rhinoviruses, coronaviruses and adenoviruses. फिर वही तीनों वायरस आगे जो कि मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये तीनों वायरसेस के नाम आपने याद रखने हैं। फिर है ऑनसेट एंड सीवियरिटी। इन्फ्लुएंजा क्या है? Sudden onset of symptoms, sudden suddenly एक साइड जो है ना यानी सिम्टम ज़ाहिर होंगे, often more severe than the common cold. और ये कॉमन कोल्ड के की बजाय इन्फ्लुएंजा जो है ये ज़्यादा सीवियर होता है, यानी फ्लू जो है वो जल्दी ज़्यादा पर्सन टू पर्सन मुंतकिल हो जाता है। अब कॉमन कोल्ड क्या है? Gradual onset of symptom, ये सिम्टम का एक वन सेट है, usually milder compare to the flu. Flu के थ्रू फ्लू के फ्लू की निस्बत जो है कॉमन कोल्ड है ये माइल्ड है, यानी ये ज़्यादा जल्दी किसी दूसरे को अफेक्ट नहीं करता और ये इसके सिम्टम्स आने में भी थोड़ी देर लगती है। इन्फ्लुएंजा यानी इसके सिम्टम्स क्या हैं, यानी फ्लू के सिम्टम्स फीवर, बुखार होगा, बॉडी एसिस एसिस यानी बॉडी में पेन होगा, फटीग थकावट, chills, cough, sore throat and sometimes gastrointestinal symptoms children, specially in children. Gastrointestinal symptoms भी जो हैं ज़ाहिर होंगे, स्पेशली किन में होंगे, बच्चों में। कॉमन कोल्ड में क्या होगा, रनी और स्टफ़ी नोज़ यानी नोज़ का बहना और ये थोड़ा सख्त हो जाता है इस केस में। ज़ाहिर है जब नाक बह रहा है तो उसे बार बार टिश्यू से साफ़ करने की वजह से जो हमारी स्किन है ये थोड़ी हार्ड हो जाती है। फिर स्नीजिंग यानी छींकना, सोर थ्रोट, माइल्ड कफ यानी हल्की हल्की खांसी and occasionally a low grade fever, और ज़्यादातर ये क्या होगा कि इसमें हल्का हल्का बुखार होगा। फीवर इन्फ्लुएंजा यानी फ्लू में क्या है, typically associated with high fever. Flu में क्या होगा कि हाई फीवर हो जाता है। स्टूडेंट्स ये उनमें भी बहुत जल्दी अफेक्ट करता है फ्लू जिनका इम्यूनिटी सिस्टम जो होता है ना बहुत ज़्यादा वीक होता है। कुछ लोग होते हैं वो हर एक चीज़ खाते नहीं हैं, दरअसल वो बहुत ज़्यादा चूज़ी पर्सन होते हैं, ये नहीं खाना वो नहीं खाना, या अगर खाना भी है तो बहुत ज़्यादा सोच समझ के खाना है। कुछ लोगों की मदर्स जो होती हैं वो बहुत कहेंगी हमारा बच्चा बहुत चीज़ चूज़ी पर्सन है। तो दरअसल वैसे ये जीन्स से भी मुंतकिल होता है कि जो हमारे यानी बाप का टेस्ट है उनकी मदर खाती हैं, फादर, तो ट्रेट्स में सारा कुछ होता है कि बच्चे में डेवलप होती हैं ये सारी चीज़ें कि अगर उनका टेस्ट बहुत ज़्यादा स्पाइसी है तो बच्चा भी वही खाना पसंद करेगा, अगर बच्चा बहुत ज़्यादा अगर पेरेंट्स बहुत ज़्यादा लाइट खाते हैं तो बच्चा भी लाइट ही खाएगा। लेकिन ये है।
कि जब बच्चा छोटा होता है, यानी पाँच से छः साल की उम्र में, उस एज में जब बच्चा हर एक चीज़ खाने में आता है तो आप कोशिश करें कि उसे हर एक चीज़ खिलाएँ। क्योंकि जब हम वाइटल्स के बारे में सीखते हैं, सॉरी वाइटामिन्स के बारे में, तो हम बारी बारी चीज़ें तो नहीं खाएंगे, हाँ इससे हमें विटामिन ए मिलता है, बी मिलता है, सी मिलता है, तो एतदाल हर एक चीज़ खानी चाहिए, लेकिन एतदाल में खानी चाहिए। बच्चों को सब कुछ खिलाना सिखाएं ताकि उनका इम्यूनिटी सिस्टम जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो, ताकि कोई भी बीमारी हो तो वो एकदम से हावी ना हो पाए, ठीक है, हैवी ना हो पाए, ताकि बच्चे जो जो हैं वो ज़्यादा सिक्योर रहें। फिर यह इन्फ्लुएंजा यानी flu typically associated with high fever. Flu में क्या होता है, हाई फीवर हो जाता है। कॉमन कोल्ड में क्या क्या होता है, फीवर is usually mild और एबसेंट। कॉमन कोल्ड में यानी जब कॉमन कोल्ड में क्या होता है कि फीवर यूजुअली माइल्ड यानी फीवर बहुत थोड़ा होता है, यानी लाइट होता है, इतना नहीं कि बहुत ज़्यादा हाई फीवर हो गया, और एबसेंट फीवर होगा तो बहुत ही हल्का होगा और होगा या फिर नहीं होगा, ठीक है। Fever is usually mild, fever बहुत कम होगा और एबसेंट होगा या तो होगा ही नहीं। फिर है कॉम्प्लिकेशंस, इनमें क्या कॉम्प्लिकेशन कॉम्प्लिकेशंस आती हैं। इन्फ्लुएंजा यानी फ्लू में can lead to severe complications, इसमें बहुत ज़्यादा सीवियर किस्म की, हार्ड किस्म की कॉम्प्लिकेशंस आ सकती हैं, सच एज पी नमूनिया, नमूनिया हो सकता है इसमें, ये इतना सख्त है और इतना डेंजरस है। ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकाइटिस में यानी हमारी ब्रोंक्यूल्स में जो है वो इन्फ्लेमेशन हो जाएगी and exacerbation of underlying health conditions, ये सारी जो डिजीज़ हैं ये फ्लू में होंगी। कॉमन कोल्ड में क्या होगा, जनरली माइल्ड, इसमें जो होता है बहुत ज़्यादा कुछ नहीं होता, ये बहुत मध्यम रहती हैं चीज़ें and rarely leads to serious complications. Next है इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा बस कॉमन कोल्ड का ड्यूरेशन कितना है। सिम्टम्स में last one to two weeks और लॉन्गर। फ्लू में जो है इसके सिम्टम्स जो है ना ये एक से लेकर दो हफ्ते तक रहते हैं या फिर समटाइम दो से तीन हफ्ते तक भी बात जा सकती है। फिर है common cold symptoms typically resolve within a week. Common cold जो है वो एक एक आध हफ्ते में ठीक हो जाती है। फिर वैक्सीनेशन, इसके लिए वैक्सीनेशन कौन सी यूज़ करेंगे। Seasonal influenza, seasonal influenza vaccines are available and are recommended annually. Her season के लिहाज से जो है ना इसकी वैक्सीन्स अवेलेबल होती हैं और हर साल यानी एनुअली उन्हें रिकमेंड कर दिया जाता है, ठीक है, यानी मार्केट्स में आ जाती हैं।
फिर है common cold, non no specific vaccine is available as the common cold is caused by a variety of viruses. इसकी जो है ना एक ख़ास वैक्सीन नहीं है, क्योंकि कॉमन कोल्ड जो होता है ना ये वैरायटी ऑफ वायरसेस होते वायरसेस होता है, ये डिफरेंट वायरसेस से होता है, इसलिए इसकी कोई ख़ास जो है ना वो वैक्सीन मौजूद नहीं है, ठीक है। फिर है ट्रांसमिशन, इन्फ्लुएंजा हाईली कॉन्टेजियस, जो फ्लू है ये हाईली कॉन्टेजियस है कि ये बहुत जल्दी कॉन्टेमिनेटेड डिजीज़ है, यानी यानी दूसरे तक बहुत जल्दी मुंतकिल हो जाती है। Primarily spread through respiratory droplets, जो कि मैंने पहले भी बहुत अच्छी अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया कि ये ड्रॉपलेट्स के ज़रिए, यानी <clears throat> जब जिसे फ्लू है वो छींकेगा तो उसकी जो छींटें हैं वो दूसरे तक जाएंगी, तो उससे बहुत जल्दी ये आ, क्या होगा, ट्रांसफ़र हो जाएगी। फिर है common cold also spread through respiratory droplets. Common cold जो है ये भी रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स के ज़रिए मुंतकिल होती है, but generally considered less contagious than the flu. लेकिन जनरली ये जो बहुत कम जो है ना फ्लू के थ्रू कॉमन कोल्ड जो है वो बहुत कम दूसरों तक ट्रांसफ़र होता है। ओके स्टूडेंट्स, जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम फेरन अपर रेस्पिरेटरी डिजीज़ के बारे में पढ़ रहे हैं, तो नेक्स्ट जो हम पढ़ेंगे वो होगा फेरेंजाइटिस। तो डेली इंटरवल्स पर हम इन चीज़ों के, इन डिसऑर्डर्स के बारे में सीखेंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.